जय साई राम, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आप लोगों को लाई हूँ टमाटर के पापड़। टमाटर से बनी कोई भी रेसिपी हो, सभी को बहुत पसंद आती है, क्योंकि टमाटर जिस भी रेसिपी में इस्तेमाल किया जाता है, उसका टेस्ट दुगना कर देता है। और ये पापड़ भी बहुत ही टेस्टी हैं और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। देखिए, मैं इनको तोड़ कर दिखाती हूँ आपको। देखिए देखिए कितने क्रिस्पी हैं ये। तो चलिए हम फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने चार टमाटर लिए, इन्हें अच्छे से धो लिया है। और यहाँ पर मैंने लिए है ढाई सौ ग्राम साबूदाने। इसे भी अच्छे से धोकर तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। देखिए अभी तीन चार घंटे बाद ये दबने लगते हैं। अब हम टमाटर को पीस लेंगे, प्यूरी बना लेंगे और एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम साबूदाने को भी इसी जार में पीस लेंगे। इसे हमें दरदरा पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। पीस कर हम दोनों को मिक्स कर लेंगे। अब जितना हमने साबूदाना लिया था उसका हम पाँच गुना पानी लेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहें। इतना पतला हमें घोल तैयार करना है। अब हम इसे एक मोटे तले वाले बर्तन में डालकर गैस पर रख देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक, एक चम्मच नमक डाला है और एक चम्मच जीरा। अब हम इनको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे। अब देखिए इसमें उबाल आ रहा है। इसे हमें 15 से 20 मिनट तक पकाना है। जब तक साबूदाने ट्रांसपेरेंट ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। अब हम इसको बीच-बीच में चलाएंगे। देखिए हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे एक पॉलीथीन में चम्मच की सहायता से इसे गोल गोल फैला देंगे। अब हम इन्हें एक से दो दिन धूप में सुखा लेंगे। देखिए सूखने के बाद पापड़ कुछ इस तरह से रहेंगे। अब मैं चलिए आपको उनको तल के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही टेस्टी हैं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको पसंद आएंगे पापड़। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये पापड़ कैसे लगे। और यदि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।